So hey guys welcome back with another video so friends इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं lesson number six word house जो कि क्लास फ़र्स्ट का यूनिट नंबर फोर से। तो फ्रेंड्स ये इंग्लिश की टेक्स्ट बुक से आपके क्लास फ़र्स्ट से लिया गया है। तो यहाँ पे ये जो लेसन है, ये बहुत मज़ेदार है तो वीडियो को पूरा देखें। और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो दोस्तों, बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले लिखा है read and write down the related words in the blanks कहने का मतलब है, यहाँ पे आपको वर्ड्स दिए गए हैं, बराबर ना? जो फ़ूड किचन नी बैग वगैरह ये वर्ड दिए गए हैं और यहाँ पे ब्लैंक्स दिए गए हैं, जैसे home numbers body parts clothes तो कहने का मतलब है कि आपको ये वर्ड पढ़ने हैं, आपको देखने की ये किससे रिलेटेड है, ये होम से रिलेटेड है नंबर से रिलेटेड है बॉडी पार्ट से या फिर क्लोथ से। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे फुट। अब फुट जो है ये आ, क्या है? फुट मीन्स होता है पैर। तो पैर नंबर है नहीं, क्लोथ है नहीं, होम में किचन वगैरह है, मतलब सारी चीज़ें नहीं। तो फुट जो है वो बॉडी पार्ट है, तो फुट को हम बॉडी पार्ट से कर देंगे। किचन, किचन होम में होता है, ठीक है, तो होम में कर देंगे। नी, नी मीन्स क्या होता है? नी एक बॉडी पार्ट है, तो बॉडी पार्ट में कर देंगे। बैग, बैग जो होता है वो क्लोथ्स यानी कपड़े से रिलेटेड है, बराबर ना, तो बैग को क्लोथ्स में कर देंगे। वन, अब यहाँ पे वन आ गया, वन मीन्स एक, तो ये नंबर से रिलेटेड है तो नंबर्स में इसे लिख देंगे। अब यहाँ पे मदर, मदर क्या है? तो मदर होम में, होम में मदर रहते हैं, फादर रहते हैं, तो मदर और फादर होम में चले जाएँगे। शर्ट जो है वो क्लोथ से रिलेटेड है, तो शर्ट क्लोथ्स में आ जाएँगे। साड़ी ये भी क्लोथ से रिलेटेड है तो क्लोथ में आ जाएँगे। रिस्ट, रिस्ट मीन्स होती है कलाई, तो कलाई क्या है? बॉडी पार्ट्स है, तो बॉडी पार्ट में आ जाएगा। कोट, कोट भी क्लोथ से रिलेटेड होता है तो ये क्लोथ में आ जाएगा। स्पून, स्पून मीन्स होता है चम्मच, तो ये घर में होता है, होम से रिलेटेड है तो होम में जाएगा। थ्री, थ्री नंबर्स है तो नंबर्स में जाएगा। आईज, आईज मीन्स आँख, बॉडी पार्ट है तो ये बॉडी पार्ट वाले कॉलम में जाएगा। एल्बो, एल्बो जो है ये भी बॉडी पार्ट है, एल्बो मीन्स कोहनी, तो ये भी आपका बॉडी पार्ट में आएगा। कबर्ड, कबर्ड जो होता है ये भी घर में पाया जाता है, ठीक है, तो घर से होम से रिलेटेड है तो होम पे जाएगा। फाइव, फाइव जो है ये नंबर्स हैं तो नंबर्स में जाएँगे। स्कार्फ ये क्लोथ से रिलेटेड है तो क्लोथ में आएगा। शोल्डर ये बॉडी पार्ट है तो बॉडी पार्ट में जाएगा, ठीक है, बॉडी पार्ट में आप इसे लिखेंगे। ड्रेस, ड्रेस देखो ये भी क्लोथ से रिलेटेड है तो क्लोथ्स में आएगा। ओके, टीवी, टीवी जो है ये होम से रिलेटेड होता है, घर में पाया जाता है तो होम में जाएगा। फोर एंड फ़र्स्ट यहाँ पे दिख रहा है, ये नंबर्स हैं तो नंबर्स में जाएगा। सॉक्स, सॉक्स जो है क्लोथ्स है तो क्लोथ्स में आएगा। हेड, हेड क्या, हेड मीन्स सिर, ये तो बॉडी पार्ट्स है तो बॉडी पार्ट में आएगा।
एंड रेनकोट ये क्लोथ है, ठीक है, तो क्लोथ से रिलेटेड है, क्लोथ में आएगा। स्टमक, स्टमक मीन्स पेट, तो ये बॉडी पार्ट है तो बॉडी पार्ट में आएगा। ग्लास, ग्लास क्या होता है, ग्लास भी भाई घर में पाया जाता है तो ये होम में जाएगा। हॉल, हॉल भी होम में होता है तो होम में, होम में लिखेंगे। बेड, बेड भी होम में। तो यहाँ पे देखो यही था आपका, बहुत आसान सा, देखो बहुत ज़्यादा आसान था, तो आप जो है इसे आप कर लेना, लिख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये लेसन ख़त्म होता है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, और चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।